गर्मी में किस तरह खाएँ बादाम तो हमको ये बहुत बेहतरीन फ़ायदा कर सकती है। आपने बादाम के बारे में थंबनेल देखा और आप सही जगह आए हैं थंबनेल देखकर, तो आज हम उसी से रिलेटिव बात करेंगे कि हमको बादाम क्यों खानी चाहिए, किस तरह खानी चाहिए, बादाम से हमको क्या फ़ायदा मिलती है। आप अच्छी तरह जानते हैं कि हमारे सेहत के लिए बादाम बहुत फ़ायदेमंद होती है। इसमें भरपूर मात्रा में फाइबर, कैल्शियम, मैग्नीशियम, आयरन और बहुत सारे विटामिन्स भी पाए जाते हैं। लेकिन हम इसे किस तरह उपयोग करें कि ये हमारे शरीर के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद हो। बादाम कोलेस्ट्रॉल, वेट लॉस, दिल, कैंसर, डायबिटीज जैसी बीमारियों को दूर रखने में हमारी मदद करती है। इसे हर मौसम में खाया जा सकता है, लेकिन बादाम की तासीर बहुत ज़्यादा गर्म होती है, इसलिए इसे गर्मियों के महीने में अगर हम इसको पानी में भिगोकर खाते हैं तो ये हमको बहुत ज़्यादा बेहतरीन फ़ायदा दे सकती है। अमूमन बादाम को भिगोकर खाने से उससे मिलने वाले फ़ायदे दो गुने हो जाते हैं और गर्म तासीर का भी शरीर में कोई असर नहीं होता है। बादाम के छिलके में मौजूद टोनिन शरीर को उसके पोषक तत्वों को एब्सॉर्ब करने में रोकता है, इसलिए छिलका उतार कर हम अगर बादाम को खाते हैं तो ये हमको बहुत ज़्यादा फायदेमंद दे सकती है। भीगे हुए बादाम से स्किन से रिलेटिव प्रॉब्लम दूर होती है और चेहरे पर निखार आता है, चमक आती है। बादाम में भरपूर मात्रा में विटामिन ई पाया जाता है, जो हमारे बालों और त्वचा के लिए काफ़ी ज़्यादा लाभकारी है। यह स्किन से रिलेटिव हमारे शरीर में सेल्स, जो बेड सेल्स हैं, ठीक है, जो सेल्स हमारे शरीर में काम नहीं कर रहे उसको नए सेल्स में कन्वर्ट करता है और हमारे शरीर के लिए फ़ायदेमंद होता है। गर्मियों में अक्सर लोगों को पेट की समस्याएँ सताता है। खाली पेट भीगे हुए बादाम खाने से हमारे शरीर की पाचन क्रिया भी बेहतरीन हो जाती है। अगर आप प्रतिदिन भीगे हुए बादाम खाते हैं तो गैस एसिडिटी की समस्या से आपको निजात मिल जाएगी और एक बेहतरीन रिजल्ट मिलेगी। इसलिए अगर आप बादाम खाना चाहते हैं तो भीगे हुए बादाम खाइए और छिलका उतार कर खाइए। अगर रात को भीगा हुआ, रात को, रात के समय में बादाम को भिगा लीजिए, सुबह उसका छिलका उतार उतार लीजिए और अच्छे से चबा चबा कर खाइए, इससे आपको बहुत बेहतरीन फ़ायदा मिलेगा। तो आज हम जाने बादाम के फ़ायदे।
आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा लाइक एंड सब्सक्राइब करके ज़रूर बताएं। मेरा नाम omprakash vaishnav है और मैं हेल्थ से रिलेटिव आपके लिए एक बेहतरीन वीडियो लेकर आता रहता हूं। अगर आप हमारे चैनल में फर्स्ट बार आए हुए हैं या पूरी तरह वीडियो देखे हैं तो हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए, ताकि हम जब भी आप, आपके लिए हेल्थ से रिलेटिव कोई सा वीडियो लेकर आए तो आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल गया, मिल जाए। Thank you so much.